नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इकतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना खुद का व्यापार कर रहे हैं, आगे की जिंदगी के विषय में जानना चाहते हैं। कुछ कर्जे इनके वजह से नहीं, इनके पिताजी के वजह से हुए हैं, वो चुका रहे हैं धीरे धीरे। आगे क्या कुछ कर पाएंगे और जिंदगी पर कितना नाम कमा पाएंगे और आगे व्यापार की क्या अवस्था है और हथेली है कैसी। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई के साथ समझने का प्रयास करेंगे और बड़ी गहराई के साथ आपको समझाने का प्रयास करेंगे। जो भी आपकी पॉजिटिविटी होगी उसको तो हम दिखाएंगे ही, साथ ही साथ आपके नेगेटिव चीज़ों पर भी विचार करेंगे। तीसरे आपके प्रश्नों को भी सुनेंगे, चौथे आपके हथेली का पूर्णता विश्लेषण भी करेंगे। तो चार तरीके से कंप्लीटली आपके हथेली को देखा जाएगा। अगर हम पॉजिटिविटी की बात कर लें तो जैसी बुद्ध रेखा आपके हाथ पर बन रही है ना, ये बिल्कुल सामान्य नहीं है। ऐसे बुद्ध रेखा वाले व्यक्ति के जिंदगी पर पैसे की कमी तो रहती नहीं है, क्योंकि ये तरक्की को दर्शाती है, जिंदगी पर सफलताओं को दर्शाती है, जिंदगी पर आने वाले अचीवमेंट को दर्शाती है। तो उस बुद्ध रेखा के विषय में भी हम आपसे बात करेंगे, कंप्लीटली बात करेंगे और आपको बड़ी गहराई के साथ समझाने का भी प्रयास करेंगे। तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें, एक एक चीज़ को बड़ी गहराई, बड़ी स्पष्टता के साथ समझने का प्रयास करें और मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। तो आइए आपके पॉजिटिव चीज़ पर एक बार नज़र डालते हैं। तो अगर हम पॉजिटिविटी के विचार कर लें तो आपकी हथेली पर ये इंक लगा हुआ पिक है, बिल्कुल डाइवर्ट मत होना, क्योंकि इससे रेखाएं अच्छी स्पष्ट दिखती हैं। अब जिनकी, जिनके कैमरा बड़े अच्छे हैं तो उनको लिए कोई विशेष आवश्यकता भी नहीं है कि वो इंक लगाएं, लेकिन इससे जो है ना फोटोज़ बड़ी क्लियर आती है। तो सबसे पहले चीज़ हम पॉजिटिविटी को देखें तो सबसे पहला पॉजिटिविटी आपके हाथ पर क्या है, बुद्ध रेखा को तो हम देखेंगे ही। आपका सारा प्लैनेट्स जो ना उभार ले हुए कंडीशंस में, बहुत ज़बरदस्त, बेहतरीन शुक्र पर्वत है आपका, बेहतरीन मंगल पर्वत है, बेहतरीन आपका सन और मरकरी है, दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, और चंद्रमा, मतलब प्लैनेट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आप किसी भी हथेली का गणना करो तो सबसे पहला नज़र आपका उनके प्लैनेट्स पर ही जाना चाहिए, उनके ग्रहों के पोजीशन पर ही जाना चाहिए, उनके ग्रहों की स्थिति पर ही जाना चाहिए। अगर वो अच्छी स्थिति में है, ताकतवर अवस्था में है, मतलब उभार लेवे कंडीशंस में है, तो समझना ऐसे व्यक्ति भाग्यशाली तो है पहले पहले लफ्ज़ में, क्योंकि प्लैनेट्स जो है ना आपको एक बेस प्रदान करते हैं। और अगर आपका बेस अगर अच्छा होता है ना तो कितना बड़ा भी ढांचा बनाना चाहे ना आप बना सकते हैं, कितना बड़ा भी महल खड़ा करना चाहे ना आप कर सकते हैं। इसमें बहुत, ये बहुत ईजी है, ये बहुत ईजी है, आप वो कर सकते हैं।
तो अगर हम बेस की बात कर लें तो ये बेस बड़ा इंपॉर्टेंट दिख रहा है हमें, बड़ा अच्छा दिख रहा है हमें। तो बेस को लेके विशेष समस्या ज़िंदगी पर नहीं है, तो ये बड़ी अच्छी बात है। इसके बाद अब बात करते हैं लाइंस के लिए। देखो अगर बेस के साथ साथ लाइंस भी बड़ा अच्छा है ना, तो आप कैसे बोलते हैं, बड़ा बड़ा ताकतवर घर है और बड़ा मज और बड़ा आकर्षक घर भी है, समझना, बड़ा ताकतवर घर है और बड़ा आकर्षक घर भी है। इसका अर्थ हुआ कि बेस भी स्ट्रांग है और लाइंस भी बड़े अच्छे हैं, तो मतलब जातक स्ट्रांग तो है ही और ज़िंदगी पर बहुत बड़ा अचीवमेंट भी कर लिया, पैसे बहुत कमा लिए या पद कमा लिया, कोई बड़ी बात नहीं है। तो वही सब चीज़ मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो लाइंस को लेके जो भी पॉजिटिविटी अभी मैं उस पर विचार करने का प्रयास करता हूँ। तो सबसे पहला प्रोग्रेस लाइन, बड़ी अच्छी प्रोग्रेस लाइन आपके हथेली पर है, बहुत गजब, बहुत गजब। ये प्रगति का योग दर्शाते हैं जातक की समय समय पर तरक्की को। कुछ टेंशन भी थे इसी बीच में, उसको तो मैं दिखाऊंगा ही। और बड़ी स्पष्ट भाग्य रेखा यहाँ तक तो मुझे दिखी और आगे भी भाग्य रेखा यहाँ से जरूर बन रही है। कुछ प्रॉपर्टी के योग यहाँ से जरूर दिख रहे हैं आपके, बड़े स्पष्ट दिख रहे हैं। तो ये प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाती है, जिंदगी पर आने वाले कंफर्ट को दर्शाती है। उसके बाद बड़ी अच्छी सूर्य रेखा एकदम एक्यूरेट। तो जो भी कार्य करेंगे ना उसमें काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी रहती है। अगर आपकी एक सूर्य रेखा रहे और हृदय रेखा से थोड़ा ऊपर जाए तो जातक सर अधिकारी का मान सम्मान पा सकते हैं, अधिकारी के रूप में उनको देखा जा सकता है, क्योंकि अपने कार्य में ना ये काफ़ी एक्यूरेट होते हैं, काफ़ी ज़्यादा, मतलब एक्यूरेसी हद से ज़्यादा होती है और उसी एक्यूरेसी के दम पर ये लोग बहुत बड़ा अचीवमेंट पाते हैं, बहुत बड़ा अचीवमेंट, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं। तो सूर्य रेखा, मैं तो कहूँगा सूर्य रेखा हथेली पर तो होनी ही चाहिए, जितनी ज़्यादा विजिबल रहेगी उतना अच्छा आपके लिए है। ये बड़ा स्पष्ट मैं कह रहा हूँ आपसे। तो विजिबिलिटी होनी बहुत ज़रूरी है। अगर एक सूर्य रेखा एक्यूरेट है तो फिर तो क्या ही कहने, फिर तो ज़िंदगी बदलने वाली बात होती है, ज़िंदगी पर तरक्की वाली बात होती है। तो देख लिया सूर्य रेखा को। उसके बाद जो भी हम विचार करेंगे ना, अब विचार करेंगे मेन टॉपिक पर। तो ये इनकी जो बुद्ध रेखा बन रही है ना, ये बड़ी कमाल बन रही है, बड़ी बेमिसाल बन रही है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। यहाँ से भी बड़ी ज़बरदस्त बन रही है और ये एक मनी ट्रायंगल तो बना रही है। और अगर ये भी यहाँ पर आ जाए तो फिर तो सोने पर सुगंध वाली बात है, पैसे आते हैं। कल ही मैंने एक हाथ देखा था जिनके हाथ पर ऐसी मनी ट्रायंगल जैसी कुछ अवस्था थी और पैसे खूब कमाए बनने के बाद। तो ये वाली बुद्ध रेखा ना आपको पैसा तो देती है, इनको पैसे के लिए ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से पैसे ज़रूर टपक जाते हैं। तो बढ़िया बुद्ध रेखा है। उसके बाद देखो तो भाग्य रेखा आगे चल रही, यहाँ से भी यहाँ से भी, तो ठीक है, भाग्य रेखा वैसे भी गड़बड़ नहीं है। मस्तिष्क रेखा काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, दिमाग के तेज व्यक्ति हैं आप। और हृदय रेखा अच्छी है लेकिन कुछ कुछ प्रॉब्लम्स के साथ है, वो मैं अभी इंडिकेट करूंगा।
तो चलिए जी, चीज़ आपने समझ लिया। तो ये इनकी पॉजिटिविटी थी, ज़िंदगी पर आने वाले सफलताओं को दर्शाती है और जातक ज़िंदगी पर बड़ा कार्य करता है और एक पीरियड के बाद तो आपकी ज़िंदगी बदलेगी। उस पीरियड का भी मैं चर्चा आपके समक्ष ज़रूर करूंगा। तो अभी हम कुछ नेगेटिव चीज़ पर विचार करते हैं जिसको जानना और समझना बहुत जरूरी होता है। पहले नेगेटिविटी मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा में काफ़ी डिस्टेंस है, तो ये दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति अपने मन के मालिक होते हैं। मतलब कोई कुछ भी बोल रहा है, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके दिमाग में अगर कोई बात सेट कर गया तो फिर वह वही कार्य करेंगे। हाँ, कभी-कभी इस चीज़ में ये सफलता को भी पा लेते हैं और कभी-कभी प्रॉब्लम्स भी हो जाती है, प्रॉब्लम्स भी, क्योंकि मान लिया जाए आपका खराब समय चलेगा तो और आपको डिसीजन लेंगे तो इसकी क्या गारंटी है कि उस खराब समय में भी आपको सफलता मिले, इसकी क्या गारंटी है? तो वो वाली बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूँ, बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूँ। कभी-कभी तो ये सफलता को देती है और कभी-कभी बेहद नुकसान को दर्शाती है। तो एकदम अपने हिसाब से काम करने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा चीज़ों को सोचना है, समझना है, उसके बाद ज़िंदगी पर काम को अंजाम देना है। ये तो मैं आपसे ज़रूर आग्रह करूंगा, क्योंकि इसमें अगर 50-50 चांसेस होते हैं कि अच्छा समय में, चलो अच्छा समय में तो कोई भी चीज़ आपके लिए अच्छा ही रहेगा, लेकिन बुरे समय में वो कोई भी चीज़ आपके लिए ख़राब रहेगा। तो वो एक बहुत बड़ी समस्या होती है, बहुत बड़ी समस्या। इस चीज़ को आप ज़रूर समझिए और कोशिश करिए कि इसको सुधारने का, एकदम अपने हिसाब से नहीं चलना है। अब ये बात मैं आपको इसलिए इतना डीपली समझा रहा हूँ क्योंकि आपकी बृहस्पति यहाँ से तो है गड़बड़ चपटी, तो ये दर्शाती है कि ऐसे जातक कुछ स्ट्रगल ज़िंदगी पर रहता है, स्ट्रगल्स ज़िंदगी पर रहते हैं शुरुआती दौर में, पारिवारिक स्ट्रगल्स रहता है, पारिवारिक समस्याएं रहती हैं। जैसा इन्होंने बताया, इनके पिताजी ने कर्ज लिया था, वो आज इनको चुकाना पड़ रहा है, बाकी सब चीज़ ठीक था, बचपन बढ़िया ही बीता है। तो वही वाली समस्या कुछ हो जाती है, पारिवारिक समस्याएं, तो उसके योग आपके अदली तो मुझे दिखा ही रहे थे, बता ही रहे थे। तो ये बृहस्पति को लेकर चीज़ें मैंने स्पष्ट करी। अभी आगे हम और कुछ नेगेटिव चीज़ पर बात करते हैं। हृदय रेखा, ये सब कुछ आइसलैंड आपके हाथ पर बन रहे हैं। ये समय समय पर इमोशनल धक्के को, इमोशनल दबाव को दर्शाते हैं। मतलब कुछ ऐसी घटनाएं, दुर्घटनाएं आपके ज़िंदगी पर घटेंगी जिससे आप काफ़ी ज़्यादा इमोशनली प्रभावित रहेंगे। तो ये वाली भी एक नेगेटिव अवस्था है। हालांकि कुछ दिन के बाद तो ये चीज़ें आपको कॉमन लगने लगेंगी, नॉर्मल लगने लगेंगी, लेकिन कुछ समय पहले आपको बड़ी समस्या में ये रख सकती है। तो प्रारंभिक समय में हालांकि योग थे आपके हाथ पर, उसके बाद तो विशेष को डिस्ट्रैक्शंस नहीं। हालांकि जब मैं हृदय रेखा पर आऊँगा तो इसको बड़ा स्पष्टता के साथ बताऊंगा। और जिनके भी हृदय रेखा पर यवा आकृति फील हो, दिखे आपको, तो समझना प्रॉब्लम्स तो है, समझना कुछ इमोशनल दबाव तो आपको ज़िंदगी पर आ सकता है। या अगर माइंड रेखा पर दिखे तो समझना आपको इमोशनल दबाव तो आपके ज़िंदगी पर आ सकता है। तो इसी के लिए थोड़ा सा केयर करके, परहेज करके ही चलना है और जल्दी किसी से क्लोज नहीं जाना है। अब सब व्यक्ति ईमानदार तो होते नहीं है और सबके लिए ये बात मैं कर भी नहीं रहा।
तो ये नेगेटिविटी आपने समझ ली। उसके बाद अगर हम नेगेटिविटी आपके हाथ पर देखें तो भाग्य रेखा चलो ठीक है, यहाँ से मुझे दिख तो रही है, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं प्रदान कर रही है भाग्य रेखा। मतलब पैसे का फ्लो जो रहता है ना, ये बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइंग नहीं रहता। मतलब ये चीज़ें मैं अगर क्लियर करूँ तो भाग्य रेखा यहाँ तक तो दिखे, फिर यहाँ से थोड़ी दिक्कत है। तो हालांकि इसको हम और स्पष्ट करते हैं, अभी बस अभी कर देते हैं, एक मिनट। ये वाली बात कर रहा था, यहाँ पर से मुझे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइंग नहीं लगी, ये आगे गई, इस बीच में थोड़ी रुकावटें, फिर थोड़ी आगे बढ़ी, मैं इसी की बात कर रहा था। तो ये थोड़ी दिक्कत तो थी, ये मैं दिक्कत का अगर एज निकालो तो वो चल ही रहा है। ये तीस वर्ष से लेके बत्तीस तैंतीस वर्ष की आयु तक प्रॉब्लम्स है। जिनके भी भाग्य रेखा में प्रॉब्लम्स दिख रही है, टूटी हुई दिख रही है या फिर थोड़ी बीच से गायब दिख रही है, तो समझना ये प्रॉब्लम्स को इंडिकेट तो करती है, समस्याओं को तो जरूर दर्शा देती है। और समस्याएं बड़ी कॉमन सी रहती हैं कि जितना एक्सपेक्टेशंस आपके ज़िंदगी पर रहता है धन को लेके, धन के आगमन को लेके, वो एक्सपेक्टेशंस किसी ना किसी वजह से पूरा नहीं हो पाता है। तो एक्सपेक्टेशंस का पूरा ना होना भी एक बड़ी समस्या है। तो ये समस्याओं का ये परिचय तो कराती है। तो ये समझ लिया, बाकी आगे की ठीक है, तो वो एक नेगेटिविटी था, वो मैंने बता दिया। अभी हम आपके क्वेश्चंस पर चलेंगे कि आगे क्या कुछ कर पाएंगे। मैंने कहा एक समय आएगा जिसमें आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, वो समय क्या है वो भी मैं बताता हूँ। मैंने एक चमत्कारी अवस्था इनके हाथ पर देखी, ये देखो यहां पर से मैं दिखाता हूं कैसी, ये यहां पर से ये रंग पीला ही ठीक था, ये यहां पर से देखो तो बढ़िया सा त्रिभुज बन रहा है, बढ़िया सा हाँ चतुर्भुज बन रहा है। तो ये बड़ी गजब बात है। तो ये छत्तीसवें साल के आसपास से कुछ बड़ा इनकम, इसके लिए कहावत है कि ये प्रॉपर्टीज को दर्शाता है अगर मंगल प्रबल हो तो, और आपके हाथ पर मंगल तो बहुत प्रबल है, तो ये प्रॉपर्टी का सुख को जिंदगी पर तो दर्शाता ही दर्शाता है, ना दर्शाने की तो बात ही नहीं है। तो बढ़िया स्क्वायर बन रहा है, उसके बाद यहाँ से भी बन रहा है, फिलहाल इसमें बहुत ज़्यादा ताकत नहीं है, लेकिन इस स्क्वायर में तो ताकत है, इस स्क्वायर में तो कंप्लीटली स्ट्रेंथ है। ये आपके प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाता है, ज़िंदगी को अच्छा बताता है, ज़िंदगी पर सफलताओं को दर्शाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और ज़बरदस्त आपकी सूर्य रेखा, ये सूर्य रेखा दर्शाती है कि ऐसे जातक एक्यूरेट होता है अपने कार्य क्षेत्र को लेकर, चूंकि सूर्य रेखा के साथ स्क्वायर बन गया, इसकी पॉजिटिविटी को और इंक्रीज कर दिया, ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर दिया। तो बढ़िया सूर्य रेखा, उसके साथ ही साथ बढ़िया स्क्वायर साइन। अभी चलिए आगे हम विचार करते हैं आपके क्वेश्चंस पर। तो प्रश्न थे आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी अवस्था है। तो देखो बहुत जल्दी आपका समय बदलने वाला है, बड़ी अच्छी अवस्था आपके हाथ पर मुझे दिख रही है। तो ज़िंदगी बदलने के आसार है, थोड़ा पेशेंस रख लीजिए। हालांकि तैंतीस के बाद मूल रूप में अर्निंग्स स्टार्ट होगा, छत्तीस के बाद अच्छी तरक्की आप ज़िंदगी पर महसूस करोगे। जुड़े रहना, आपको जरूर समझ में आएगा। तो अभी हम देखते हैं आगे चल के कि आपकी जीवन रेखा मुझे क्या बता रही है। जीवन रेखा से चीज़ों को हम समझाने का प्रयास करते हैं, बताने का प्रयास करते हैं। तो जैसा मैंने बताया काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच के हैं, थोड़ा कंट्रोल भी कर सकते हैं आप इस सोच पर, ज़रूरी भी है कंट्रोल करना, क्योंकि क्या है ना, हर समय एक जैसा नहीं रहता। हमें प्लानिंग के हिसाब से कार्य करना चाहिए, अपने मन के हिसाब से नहीं। तो प्लानिंग होना बहुत ज़रूरी है और एक समय के बाद तो बहुत ज़रूरी हो जाता है, हम बच्चे तो हैं नहीं। हमारी आयु जब अठारह वर्ष से पार हो जाती है तो हम बच्चे गिनते में तो रहते नहीं है, तो हमें बच्चों जैसा बिहेव नहीं करना चाहिए। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। बाकी बचपन से देखो प्रगति के योग तो थे, लेकिन कुछ टेंशन्स भी था, तो पढ़ाई लिखाई में खास करके मन नहीं लगता, क्योंकि ये बचपन की बात थी, तो उन्नीस साल की बात है ये, नाइनटीन एटीन ईयर्स के आसपास, तो थोड़ी प्रॉब्लम्स तो थी। उसके बाद एक बीस में उन्नीसवें साल में तरक्की थी, फिर तकरीबन एक आपके बाईसवें साल में तरक्की के योग थे बढ़िया, तो कुछ पैसा ज़िंदगी पर आए होंगे, एक आपके तेईस में चौबीस में, में थी, चौबीस में एक दिक्कत भी थी, फिर एक छब्बीस में, एक सत्ताईस में, अट्ठाईस उनतीस में कोई दिक्कत थी। उसके बाद एक तीस में तरक्की थी, फिर जीवन रेखा स्मूथ एक आपके तकरीबन तैंतीस में तरक्की थी, फिर जीवन रेखा स्मूथ एक आपके तकरीबन चालीस साल के आसपास है, फिर जीवन रेखा एकदम स्मूथ है, और चालीस के बाद सीधी जाके ये आपके बावन वर्ष के आसपास तरक्की है। उसके बाद भी लाइफ लाइन काफ़ी अच्छी यहाँ से भी बन रही है, तो लाइफ लाइन को लेकर वैसे टेंशन नहीं है क्योंकि ये बन रही है, तो आपकी आयु दीर्घायु हो चुकी है, ये आयु तो एट्टी प्लस जा रही है, हालांकि बन रही है। इसको यहाँ पर थोड़ा आपको धूमिल फील हो रहा होगा, तो इसको माइंड नहीं करना है, क्योंकि ये बनने वाला स्टेज में और मुझे पूरा विश्वास है कि आगे चल के बन जाएगी। तो लाइफ लाइन भी बड़ी अच्छी है, कोई टेंशन वाली बात तो है नहीं, और आगे की ज़िंदगी भी बड़ी शानदार है, इसमें भी कोई टेंशन नहीं है। मंगल रेखा है जो, ये देखो ये मंगल रेखा यहाँ तक है, और इनकी ज़िंदगी पर एक समस्याएं ज़रूर आई थी और बड़ी समस्या आई थी इनके घरेलू मामले में, तो कहीं ना कहीं मंगल रेखा ने बचाव किया। मैं कहता हूँ ना, ये सर्वाइवल रेखा है, ये आपको सर्वाइव करने में मदद करती है। आपके ज़िंदगी पर अगर कुछ समस्याएं आती हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए ये आपके लिए कार्य करती है और आपके लिए हमेशा कार्य करते रहेगी। इसलिए मंगल रेखा होना मतलब आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत कम हथेली पर मंगल रेखा देखने को मिलती है, तो इस केस में जातक भाग्यशाली तो होते हैं, और ईश्वर करे सबके हाथ पर मंगल रेखा हो, सभी भाग्यशाली हों और सभी ज़िंदगी पर अच्छे तरीके से कार्य करें। चलिए ये चीज़ आपने समझ लिया। अभी चलिए आपके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये रेक्टेंगल पाम है, बड़े ज़िद्दी किस्म के इंसान है, एक तो बड़े इंडिपेंडेंट है, दूसरे बड़े ज़िद्दी हैं, तो इस दोनों ही केस में ऐसे जातक सुनना तो इनको पसंद नहीं है और सुनना चाहते भी नहीं है। और देखो सुनना तो चाहिए लोगों को, सुन, ना सुनने से क्या ही मिलता, थोड़ा सुन लो, क्या पता कोई आपके सलाह के आपके लिए अच्छा सलाह दे रहा हो या आपके हित के लिए कुछ बात कह रहा हो, इसे सुनने में कोई बुराई नहीं है। उसके बाद अगर मैं देखूँ प्लैनेट्स, तो प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में, शुक्र है, मंगल भी ठीक है, बृहस्पति थोड़ा गड़बड़ है, बाकी सारे प्लैनेट्स लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में। तो ये राजयोग कारक हथेली को दर्शाती है और ज़िंदगी बड़ी अच्छी तरीके से बीतती है, और राजयोग भी कितना सेवेंटी परसेंट मतलब कंफर्टेबल लाइफ रहता है। हर वो चीज़ ज़िंदगी पर मिलता है जिस चीज़ की इनको आवश्यकता होती है। राजयोग का अर्थ क्या होता है, आप कंफर्टेबिलिटी के साथ ज़िंदगी को बिताते हैं, एक ठहराव रहता है ज़िंदगी पर। और दूसरी चीज़ कि मान लिया जाए मैं मजदूर वर्ग का नहीं हूँ, तो मुझे अपने लाइफ में जो बेसिक्स नीड्स की चीज़ होती है, कंफर्ट कंफर्ट की चीज़ होती है, वो परस्पर मुझे मिलते रहे। इसी को तो हम राजयोग कहते हैं। और क्या कहते हैं, किसी के हथेली पर ज़्यादा बड़ा बनता है तो वो ज़्यादा कंफर्ट में रहते हैं, किसी के हाथ पर थोड़ा सामान्य बनता है तो वो सामान्य कंफर्ट में रहते हैं। लेकिन इनका बढ़िया है, प्लैनेट्स भी अच्छे हैं, चौड़ाई ली भी हथेली है, जिद्दी किस्म के इंसान है, बहुत कुछ करने की इच्छा और तमन्ना है, और ज़िंदगी पर बहुत कुछ करते भी हैं।
फिर चलिए थंब, स्ट्रांग थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, यवाकृति, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी, नो डाउट्स। बाकी स्ट्रांग थंब है, डिजायर्स बड़े अच्छे महत्वाकांक्षी हैं, सम्मान की रक्षा कर पाएंगे। कुछ ट्रायंगल्स है जो आपकी नेगेटिविटी को दूर कर रही है, साथ ही साथ आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत प्रदान कर रही है। स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय कराता है। जातक का शानदार जानदार व्यक्तित्व है, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना जिंदगी पर है, और ऐसे जातक जिंदगी पर बहुत कुछ करके दिखा देते हैं, बहुत कुछ करके दिखा देते हैं, इसमें भी कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ज़बरदस्त थंब है, बेहतरीन थंब। फिर समझदारी का लोग काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार, फिंगर पर खड़ी लाइन से ये दर्शाते कि इंसान बड़े अच्छे हैं, किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं, और गलत भावना रख के भी क्या फ़ायदा ज़िंदगी पर। ये छोटी ये बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती है, टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था बड़ी अच्छी रहती है, ईश्वर के प्रति एक असीम श्रद्धा, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है, सूर्य फिंगर लंबी है, काफ़ी ज़्यादा हिम्मती है, बुद्ध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है। ये आपके कम्युनिकेशन स्किल को दर्शाती है। जातक बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा व्यक्त कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से चीज़ों को समझा सकते हैं। ये कम्युनिकेशन स्किल का अर्थ यही हुआ। उसके बाद फिंगर लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो डेफिनेटली ये कराती है। समझदार व्यक्ति समझदारी से ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं और समझदारी से आगे बढ़ने का प्रयास भी करते हैं। फिर देखिए यहाँ से दबाव है, ये दर्शाता है जातक स्ट्रगल्स तो ज़िंदगी पर थोड़ा बहुत ज़रूर आप करते हैं, स्ट्रगलिंग पर्सनैलिटी को ये तो इंडिकेट कर ही रही थी। प्रारंभिक समय में रहता है, इंडिपेंडेंट तो होते हैं। बाकी बृहस्पति चौराई ली हुई हथेली में, चौराई ली हुई कंडीशंस में है, ये दर्शाती है कि जातक ब्रॉड थिंकिंग के होते हैं, ब्रॉड माइंड के होते हैं, परोपकारी लाइन से परोपकारी है। बाकी एक ज़बरदस्त आपकी माइंड मस्तिष्क रेखा, दिमाग के बड़े तेज हैं, किसी भी परिस्थिति में कभी फेंट नहीं करते, और बहुत ज़बरदस्त ट्रायंगल्स बन रहे जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा पर समस्याएं परस्पर हैं, कुछ बचपन की आयु में थी वो बहुत सामान्य थी, लेकिन आपके 18 वर्ष के बाद से लेके आपके 28 वर्ष तक ज़्यादा परेशान की। उसके बाद थोड़ी इमोशन है नॉर्मल, बाकी हृदय रेखा अच्छी है। तो विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले इंसान है। ट्रायंगल्स तो यहाँ से ही मुझे एक आग दिख रहा है, तो ये नेगेटिविटी को जरूर दूर कर रही है। और बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है, चीज़ों को समझ के बूझ के कार्य करते हैं, अपने हिसाब से कार्य नहीं करते, चीज़ परिस्थिति को समझ के कार्य करते हैं। बस थोड़ा इंडिपेंडेंट नेचर पर कंट्रोल रखो। बाकी यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती तो है। स्ट्रांग भाग्य रेखा जिंदगी का लास्ट तक है तो भाग्य का पूरा साथ, पूरा विकास इस चीज़ का परिचय करा रही है, यहाँ से भी एक बन रही है। तो कुछ घर से दूर की उन्नति या अपने कार्य को आप काफ़ी एक्सपेंड कर पाएंगे। फिर स्ट्रांग लाइन ऑफ एजुकेशन है, समझदारी काफ़ी अच्छी होती है और बेसिक नॉलेज काफ़ी प्रबल पाया जाता है। और बहुत ज़बरदस्त सूर्य रेखा उच्च स्तरीय मान सम्मान तो दिलाती है। और यहाँ पर से एक स्क्वायर और यहाँ से भी स्क्वायर, ये दोनों स्क्वायर आपके प्रॉपर्टी के सुख को बताती है। कम डेवलप्ड है, ये ज़्यादा डेवलप्ड है। तो व्यक्ति जरूर कुछ ना कुछ बढ़िया बनाते हैं अपने ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी के एवज में छत्तीस वर्ष के बाद। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइन से इंसान जंगल में छोड़ दो पैसे कमा के आ जाएंगे। पैसे कमाने की जो टेंडेंसी आप में बहुत अच्छी है, बुद्धि विवेक से कमाना चाहते हैं और कमा भी लेते हैं।
क्योंकि इनकी इच्छा पैसे कमाने की हमेशा रहती है तो इसलिए पैसे कमाना इनके लिए ईजी हो जाता है। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, इंसान बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, एनर्जी से अपने ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं, एनर्जी से कार्य करते हैं और बहुत कुछ कर लेते हैं लाइफ में। तो ये वाली बड़ी अच्छी अवस्था आपके हाथ पर मुझे दिख रही थी। पराक्रमी व्यक्ति हैं, आयु भी दीर्घायु होती है। ज़बरदस्त चंद्रमा पैसे की फ्लो बनी रहेगी। कुछ विदेशी धरती धन लाभ के योग को भी दर्शाती है, कुछ आपके यात्राओं का भी परिचय ये जरूर करा रही थी ये वाली लाइन्स। तो चंद्रमा वैसे अच्छी है, लोगों से एक अच्छा संबंध रहता है, लोगों से एक अच्छा जुड़ाव रहता है। बुध रेखा बड़ी अच्छी बन रही है, अगर ये पूरा कंप्लीट हो जाए तो फिर तो सोने पर सुगंध वाली बात है। पैसे की बरसात हो जाएगी, पैसे खूब आएंगे, खूब आएंगे। बाकी ये कुछ हल्की फुल्की नॉर्मल है, ये इसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं है तो इसकी बात हम नहीं करेंगे। शुक्र बहुत ज़बरदस्त है, शादी के बाद भाग्योदय, वैवाहिक विवाह के बाद भाग्योदय का योग बनता है। लग्जरी का लाइन्स है तो प्रॉपर लग्जरी के शुक्र को इंडिकेट करती है। मनी मैनेजमेंट अच्छा है, शुक्र बहुत बढ़िया है। ज़िंदगी वैसे भी कंफर्टेबल रहती है, ये कुछ स्ट्रेस है नॉर्मल। बाकी इतना बढ़िया शुक्र है कि मैं क्या ही बोलूँ, ज़बरदस्त शुक्र है, बेहतरीन शुक्र है, मतलब एकदम पर्सनैलिटी अच्छी होती है, ज़िंदगी मस्त बिताते हैं। मंगल भी अच्छा है, कुछ मंगल रेखा यहाँ तक तो गई है, यहाँ तक से भी मुझे दिख रही है। कुछ नॉर्मल टेंशन के योग है, व्यक्ति कभी कभार चिंता कर सकते हैं। बाकी पराक्रमी बहुत ज़बरदस्त है, जीवन रेखा भी अच्छी है, आयु दीर्घायु, नेगेटिव मत रहिए, आयु को लेकर संदेह मत रखिए। यहाँ से एक बुद्ध रेखा के लाइन से फिलहाल ये भी कंप्लीट नहीं हुई तो इसके लिए चर्चा हम करेंगे नहीं। ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में सत्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।